रिलायंस की याचिका पर हाईकोर्ट ने केंद्र व पंजाब सरकार को नोटिस थमा दिया है। आपको बता दें कि पंजाब में रिलायंस जियो के टावर तोड़ने के मामले में रिलायंस की ओर से पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट में दायर याचिका पर सुनवाई हुई है। हाईकोर्ट ने केंद्र व पंजाब सरकार से जवाब तलब किया है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे आंदोलन के बीच रिलायंस कंपनी के स्टोर, पंप और टावर्स को नुकसान पहुँचाने के खिलाफ कंपनी की याचिका पर पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने केंद्रीय गृह सचिव, दूरसंचार मंत्रालय और पंजाब के गृह सचिव व डीजीपी को 8 फरवरी के लिए नोटिस जारी किया है। इन चारों से हाईकोर्ट ने अथॉरिटी से जवाब मांगा है। यह आदेश हाईकोर्ट के जस्टिस सुधीर मित्तल ने याचिका पर सुनवाई करते हुए जारी किया है। कंपनी के वकील आशीष चोपड़ा ने मंगलवार को मामले की सुनवाई के दौरान बेंच को बताया कि कंपनी के खिलाफ भ्रामक प्रचार कर शरारती तत्व कंपनी की छवि खराब कर रहे हैं। उपद्रवियों द्वारा तोड़फोड़ की गैरकानूनी घटनाओं पर रोक लगाने के लिए भी याचिका के माध्यम से मांग उठाई गई है। वहीं रिलायंस के आरोपों पर पंजाब सरकार ने कोर्ट को बताया कि पंजाब सरकार इस मामले में गंभीर है। 1019 पेट्रोलिंग पार्टी और 22 नोडल ऑफिसर सरकार ने तैनात कर दिए हैं ताकि किसी भी तरह की संपत्ति को नुकसान ना हो सके। इस पर कंपनी की तरफ से कहा गया कि पंजाब में the Punjab prevention of damage public and private property act 2014 लागू है। सरकार को इसे लागू करने के लिए तंत्र विकसित करना चाहिए। वह इसके तहत एक जांच अथॉरिटी का गठन कर उसके खिलाफ निहित स्वार्थों के चलते उसको किए जा रहे नुकसान की जांच करवाई जानी चाहिए ताकि कंपनी को हुए नुकसान का उचित मुआवजा मिल सके। हाईकोर्ट में दायर याचिका में कहा गया कि उपद्रवियों द्वारा की गई तोड़फोड़ और हिंसक कार्रवाई से कंपनी के हजारों कर्मचारियों की जिंदगी खतरे में पड़ गई और साथ ही कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, सेल्स और सेवा आउटलेट के रोजमर्रा के कामों में व्यवधान पैदा हुआ है। राय में उसके 250 के करीब स्टोर बंद करवाए गए हैं तथा उसके टावरों की बिजली काटी जा रही है। याचिका के अनुसार तोड़फोड़ की इस कार्रवाई में संलिप्त उपद्रवियों को रिलायंस की व्यावसायिक प्रतिद्वंदी कंपनियां तथा निहित स्वार्थ वाले लोग उकसा रहे हैं। याचिका में यह कहा गया कि देश में वर्तमान में जिन तीन कृषि कानूनों पर बहस चल रही है उनसे रिलायंस का कोई लेना देना ही नहीं है और न ही किसी भी तरह से उसे इनका लाभ पहुंचता है। कृषि कानूनों से रिलायंस का नाम जोड़ने का एकमात्र उद्देश्य हमारे व्यवसायों को नुकसान पहुंचाना और हमारी प्रतिष्ठा को तहस-नहस करना है। बताते चले कि पंजाब और हरियाणा में मोबाइल टावरों में तोड़फोड़ के खिलाफ रिलायंस की याचिका पर पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार एवं केंद्र सरकार को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया है। रिलायंस जियो ने अपनी याचिका में कंपनी के मोबाइल टावर और अन्य संपत्तियों को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी।
इससे पहले किसान आंदोलन के दौरान पंजाब में घट रही घटनाओं को लेकर रिलायंस के अधीन आने वाली जियो इन्फोकॉम पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट पहुंची थी। कंपनी की तरफ से दाखिल याचिका में मांग की गई कि शासन में इस मामले में हस्तक्षेप कर गैर कानूनी घटनाओं पर रोक लगवाई जाए। कंपनी ने कहा कि उसके खिलाफ जो अभियान चलाया जा रहा है उसका सत्य से दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। जिन तीन कृषि कानूनों पर बहस चल रही है उनसे रिलायंस का कोई लेना देना ही नहीं है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.